Rose tree दो चार
दोस्तों, यह जो तस्वीर है, यह एक नक्शा है जो लिया गया है आपकी एन सी ई आर टी की कक्षा तीसरी की पुस्तक आसपास के पाठ बाईस से। इस नक्शे में जो अलग-अलग जगह हैं उन्हें दिखाया गया है कुछ चिन्हों के द्वारा, जो कि इस नक्शे के बिल्कुल साइड में हमें दिए हुए हैं। क्या आप देख पा रहे हैं? वहाँ घर का निशान बना है और उसके आगे लिखा है घर यानी हाउस, पेड़ का निशान बना है उसके आगे लिखा है पेड़ यानी ट्री। इसी तरीके से और भी चीज़ें हैं जो चिन्हों के द्वारा यानी symbols के द्वारा यहाँ दिखाई गई हैं इस नक्शे में। अब हमें क्या करना है, हमें इन चिन्हों को इस नक्शे में ढूंढना है और पता लगाना है कि ये चिन्ह जो हैं इस पूरी जगह पर कितनी बार हैं, यानी इस इलाके में भला यह अलग-अलग जगहें कितनी हैं। यानी कि जैसे कि सबसे पहला चिन्ह जो है वो है घर का, तो हमें पता करना है इस पूरे इलाके में जहाँ का ये नक्शा है वहाँ टोटल कितने घर हैं, और वो हम कैसे पता करेंगे। देखिए, सबसे पहला जो चिन्ह है वो है ये घर का, जिसके अराउंड हमने अब ये लाल निशान लगाया। तो ये जो घर यानी हाउस का चिन्ह है, अगर हम इस नक्शे में देखें कि यह चिन्ह कहाँ कहाँ है और कितनी बार आया है तो हमें पता लग जाएगा कि इस इलाके में भला कितने घर हैं। तो चलिए हम गिनते हैं, एक, दो, तीन और चार। तो ये चार बार आया है और कहीं तो नहीं बचा ना घर? नहीं। तो यह घर कितनी बार है, यानी इस इलाके में कितने घर हैं? इस इलाके में है चार घर। अब अगला नंबर है पेड़ यानी ट्री का। तो आइए अब हम देखते हैं कि इस इलाके में कितने पेड़ हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। क्या और कहीं पेड़ है? जी नहीं। तो टोटल कितने पेड़ हुए? पाँच यानी कि फाइव। अब अगला नंबर है हैंड पंप का। तो देखते हैं ये हैंड पंप का चिन्ह जो है गोल निशान, वो कहाँ है इस नक्शे में और कितनी बार है। हैंड पंप का एक चिन्ह तो ये रहा, क्या इसके अलावा कहीं पर आपको ऐसा चिन्ह दिख रहा है? मुझे तो नहीं दिख रहा। तो इस इलाके में कितने हैंड पंप हैं? इस इलाके में है एक हैंड पंप। इसके बाद अगला चिन्ह है गेट का। अब हमें पता करना है कि इस इलाके में भला कितने गेट हैं। तो देखिए, एक चिन्ह तो ये रहा गेट का। क्या इसके अलावा कहीं पर आपको ये लाल निशान या लाल चिन्ह दिख रहा है? रेड कलर का ये सिंबल मुझे तो नहीं दिख रहा। तो टोटल कितने गेट हुए? वन यानी कि एक। उसके बाद ये निशान है कुएं का यानी वेल का। नीले रंग का पानी हमें इसके अंदर दिख रहा है इस निशान में। तो क्या आपको कुएं का निशान कहीं दिख रहा है? ये रहा।
तो टोटल कितने कुएँ हुए इस इलाके में? वन यानी एक। इसके बाद अगला नंबर है बस स्टॉप का। इस इलाके में भला कितने बस स्टॉप है? देखिए बस स्टॉप का जो निशान है वो है लाल रंग का। तो ज़रा देखिए ये निशान कहाँ है? यह निशान तो ये रहा। तो यहाँ बस स्टॉप भी कितने हुए? एक। अब है अगला नंबर डाकघर यानी पोस्ट ऑफिस का। और ये निशान जो है अंदर नारंगी बाहर से गुलाबी, ये निशान भला कहाँ है? ये रहा हमारा डाकघर यानी पोस्ट ऑफिस। तो इसके अलावा तो और कहीं नहीं है डाकघर का निशान। तो टोटल इस इलाके में हुए एक डाकघर हुआ। तो इस इलाके में है एक डाकघर यानी एक पोस्ट ऑफिस इस इलाके का। क्या आप जानते हैं इसी तरीके से हर इलाके का अपना एक पोस्ट ऑफिस भी होता है? क्या आपके इलाके का भी कोई पोस्ट ऑफिस है? उसका नाम क्या है? अब अगला नंबर है अस्पताल यानी हॉस्पिटल का, जिसका है एक जमा का निशान लाल रंग का। क्या आप कहीं देख पा रहे हैं ये अस्पताल? जी हाँ, ये रहा हमारा अस्पताल। और कितने अस्पताल हैं इस पूरे नक्शे में? सिर्फ एक। तो अस्पताल हुए हमारे एक यानी वन। उसके बाद अगला नंबर है दुकान का यानी शॉप का, और जिसका निशान है गुलाबी रंग के बक्से के अंदर नीले रंग का गोल निशान, तो वो ये रहा। इसके अलावा तो कहीं और कोई दुकान नहीं दिख रही। तो हमारी कितनी दुकानें हुई? सिर्फ एक दुकान यानी वन शॉप। इसके बाद अगला नंबर है स्कूल का, जिसका निशान है पीले रंग का क्रॉस, और वो कहाँ है? वो है ऊपर पेड़ के पास। तो स्कूल कितना हुए, कितने हुए इस इलाके में? स्कूल भी है सिर्फ एक यानी वन। तो हमने जाना कि इस पूरे इलाके में टोटल चार घर हैं, पांच पेड़ हैं, एक हैंडपंप, एक गेट, एक कुआं, एक बस स्टॉप, एक पोस्ट ऑफिस यानी डाकघर, एक अस्पताल हॉस्पिटल, एक दुकान यानी शॉप और एक स्कूल है। और हमने इतनी सारी बातें जानी सिर्फ नक्शा देख के कि इस इलाके में भला क्या क्या है और कितनी तादाद में है। अब ज़रा आप इस नक्शे पे गौर करना, ये भी आपकी एनसीईआरटी की पुस्तक से लिया गया है। यह जो नक्शा है यह है रुचिरा के घर के आसपास का नक्शा, और आपको इसमें से पहचानना है कि भला इस इलाके में जो अलग-अलग जगह है वो कितनी हैं, यानी घर कितने हैं, पेड़ कितने हैं, हैंडपम्प कितने हैं और बाकी सारी चीज़ें कितनी हैं। तो ध्यान से इस नक्शे को देखना और जानने की कोशिश करना और लिखना कि यहाँ पे कौन सी चीज़ें कितनी बार हैं। तो ज़रूर देखना और लिखना, और अपने आसपास भी देखना कि आपके इलाके में कौन सी चीज़ें ज़्यादा हैं और कौन सी चीज़ें कम।